जी व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? यकीनन आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और जनाब एक और वीडियो के साथ मैं आ चुका हूँ। अच्छा, आज वीडियो जो जिस बारे में मेरी होने वाली है जनाब वो है पीएसएल। पीएसएल का कल का match Lahore Qalandars versus Quetta Gladiators. तो इस मैच के हवाले से मैं वीडियो इसलिए बनाने पे मजबूर हुआ कि कल आपने क्वेटा ग्लैडिएटर्स के जो कैप्टन है और पाकिस्तानी टीम के एक्स कैप्टन सरफराज अहमद साहब, उनकी कुछ हरकत पे ये जो ना देख के मैच में जो कुछ हरकत कर रहे थे उसके ऊपर मैंने सोचा कि आज बात जरूर होनी चाहिए। तो अभी सबसे पहले उनकी हरकत देख लें, इन हरकत को आप देखें, इन हरकत को देखने के बाद फिर इस पे बात करते हैं। उससे पहले प्लीज ये जरा चैनल यार आप सब्सक्राइब नहीं करते, आप वीडियोस देख लेते हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, तो ताकि आपके भाई को भी थोड़ा सा फायदा हो जाए, तो हमारा हौसला भी इससे जनाब बढ़ता है। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और ये जरा वीडियो देखें जरा।
And it has gone 90 metres. Guess what? Sarfraz having a quiet word at all.
Coming back to your point, it can you cannot not repeat the errors. Too short, too wide outside.
The Fakhar Zaman.
जी ये आपने वीडियो में देखा, ये भाई साहब का एटीट्यूड चेक कर रहे हैं आप। आ, मैं हमेशा से इनका इसका जो रवैया हमेशा से ग्राउंड में प्लेयर्स के साथ ऐसा ही रहता था। जितनी देर ये कैप्टन कैप्टनसी की इसने सरफराज अहमद साहब ने, ये इसी तरह से प्लेयर्स को ट्रीट करते रहे। लेकिन मैं हमेशा से आ, इस बंदे को सपोर्ट करता आया हूं और मैं कहता रहा यार अच्छा प्लेयर है, मेहनत करके बंदा आगे आया और ये आ, इसकी कप्तानी में भी मेहनत दिखाई देती है, इस बंदे ने चैंपियंस ट्रॉफी जीती। लेकिन बहुत से प्लेयर्स जो है वो इससे नाराज नजर आते थे जब इसकी कैप्टनसी थी, और हम उसको भी डिफेंड करते थे, हम कहते थे नहीं यार वो कम अज कम इसके रिजल्ट्स दे रहा है। लेकिन फिर भी ये जो ग्राउंड में रवैया कैप्टन का, वो कैप्टन को ग्राउंड में ऐसा रवैया सूट नहीं करता। चलिए ये सारी बात गुजर गई, ये टीम से बाहर हो गया, इन आउट का सिलसिला इसका जारी रहा। उसके बाद जनाब ये पीएसएल के जो रिसेंट मैच है इस पे हम लोग डायरेक्ट इस पे आ जाते हैं, बाकी जो हुआ उसको छोड़ दें। रात के मैच में जो ये भाई साहब हरकत कर रहे थे, यकीन करें बिल्कुल ऐसा महसूस हो रहा था जैसे किसी क्लब लेवल क्या किसी मोहल्ले लेवल का मैच हो रहा है, जिसमें एक जिद्दी लड़का है, कैप्टन है, को सड़ियल किस्म का कैप्टन है, वो हर बॉल पे जो है ना वो चीख रहा है, हर प्लेयर के ऊपर चीख रहा है, हर जो है ना वो ऐसे लग रहा था कि जैसे वो जो अपोनेंट है, वो जो दूसरी टीम है, वो बैट पकड़ के हाथ में नहीं आए हुए, वो, वो डंडे लेके आए हुए हैं जो उन्होंने आगे से इनको मारना नहीं है या चौका या कोई छिक्का नहीं लग सकता। भाई साफ दिखाई दे रहा था कि आ, क्या कहते हैं वो बैटिंग विकेट थी, बैटिंग के लिए बहुत अच्छी विकेट थी, आ, बैट पे बॉल जो है वो बहुत अच्छा आ रहा था। जो क्रिकेट की क्रिकेट को समझने वाले लोग हैं, जो टेक्निकल चीजों को समझते हैं, उनको पता है बॉलर बॉलर्स की अच्छी बॉलों पे भी जो है वो बाउंड्रीज लग रही थी।
उस्मान शिनवारी को 20 रन लगे ओवर में, उसके बाद अनवर अली को लगे, उन्होंने बीच में अच्छे बॉल भी किए थे। हफीज ने हफीज, मोहम्मद हफीज जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे थे, और कोई भी वो कहते हैं कि एक बंदे को फुटबॉल नजर आ रहा होता है बॉल, उसको उस वक्त वो बॉल फुटबॉल नजर आ रहा था, उसको अब अच्छा बॉल भी करेंगे, अच्छे बॉल को भी वो फेंकेगा बाहर, उसका वो सीन बना हुआ था। तो इस टाइम पे कैप्टन का क्या काम होना चाहिए? कैप्टन का काम होना चाहिए कूल रह के प्लेयर्स को जो है ना वो उठाना, टीम को उठाना, ना कि अपने रवैये से टीम को मजीद गिरा देना। ये भाई साहब का जो रवैया था, वो जो बॉलिंग करने आ रहा था वो पहले ही डर रहा था, वो पहले ही डाउन होके आ रहा था कि भाई हम लोगों को ये जरा एक सिंगल भी पड़ गया, एक चौका भी पड़ गया, तो इसने तो हमारी माँ बहनें कर देनी है। उसके बाद वो जनाब वो उस्मान शिनवारी बॉलिंग बॉल करके ना दोबारा अपने बॉलिंग एंड पे जा रहा है बॉलिंग करने के लिए, उसको आवाजें देके बुला रहा है कि इधर आओ, इधर आओ, मेरी बात सुनो आके, यानी उसको बिस्त कर रहा है, जलील कर रहा है। इवन के मोइन खान को बीच में इंटरप्ट करना पड़ा बीच में आके कि भाई क्या हो गया, हौसला करो, हो जाता है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल आप ले लें एम एस धोनी। इतना कूल बंदा, इतना कूल कैप्टन मैंने आज तक नहीं देखा। इंडियन टीम हार रही होती थी और उस बंदे के रवैये की वजह से इंडियन टीम जीत जाती थी। वो बिल्कुल कूल विकेट के पीछे आराम से खड़ा हुआ है, हल्का सा जब बस उसने इशारे वगैरह कर रहे हैं, मार पड़ रही है, छक्के पड़ रहे हैं, बड़ा बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन वो बंदा ईजी है। उसकी वजह से क्या होता है कि जब दूसरी टीम देखती है कि भाई हमारा कैप्टन इतना रिलैक्स है तो टीम उठ जाती है। जब आप ये सरफराज साहब जैसा रवैया होगा तो क्वेटा ग्लैडिएटर की टीम को ये लेके जाएगा बंदा। इसके अंदर इतनी फ्रस्ट्रेशन किस बात की थी? मैं पहले बता रहा हूं कि मैं इस बंदे के बहुत हक में था, मैं इस बंदे को बहुत पसंद करता था, लेकिन रात वाले मैच के बाद मुझे इस बंदे पे शदीद गुस्सा आया। मेरे हिसाब से फ्रस्ट्रेशन थी जो रिजवान परफॉर्म कर रहा है टीम में आके। रिजवान विकेट कीपर है, विकेट कीपिंग भी अच्छी कर रहा है और टीम में आके मुसलसल परफॉर्म कर रहा है, लेकिन उसकी वजह से सरफराज साहब को चांस नहीं मिल रहा। मुझे तो लगता है ये फ्रस्ट्रेशन थी वो भाई साहब जो आगे ग्राउंड में निकाल रहे थे। कप्तान का भाई ये रवैया नहीं होता, कप्तान ऐसा काम नहीं करता। आप क्वेटा ग्लैडिएटर्स को डबोएंगे अपने इस रवैये की वजह से। पूरा इंटरनेशनल मीडिया आपको देख रहा है। ये तो गली मोहल्ले के मैचों में इस तरह की लड़ाइयां होती हैं, इंटरनेशनली शर्मिंदगी हो रही थी यार, देख के यकीन करें। तो क्वेटा ग्लैडिएटर के ग्लैडिएटर के जो ऑफिशियल्स हैं उनको भाई या तो ये सरफराज साहब को समझाएं या तो कप्तान चेंज करें, तो ये टीम को लेकर डूबेगा। अल्लाह हाफिज।